इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।
मेरी तरफ देखिए, परमेश्वर आपको निराश नहीं करेगा। यदि आप अपना विश्वास नहीं छोड़ते हैं तो परमेश्वर आपको निराश नहीं करेगा। ठीक है, मैं एक सीरीज पर काम कर रही हूँ जिसे मैं कहती हूँ बैठे, खड़े हो, चलो और भागो। असल में बाइबल में लिखा है कि ये सभी चारों चीजें हमें करनी चाहिए। मसीह में बैठना, जिसका मतलब है परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश करना, उस तरह का विश्राम जिसके बारे में आज सुबह पीटर बात कर रहा था जब उसने हमें संबोधित किया था, और जिस तरह के विश्राम की पेशकश परमेश्वर हमसे करता है, ज़रूरी नहीं कि वो विश्राम हमारे शरीर के लिए है, हालाँकि ये भी बहुत ज़रूरी है और वो उसके बारे में बात करता है, लेकिन ये विशेष प्रकार का विश्राम हमारी आत्मा के विश्राम के बारे में है। आपको एहसास है कि आप वास्तव में रात में एक अच्छी नींद ले सकते हैं, लेकिन यदि आप गुस्से में हैं तो आप आराम नहीं ले सकते। आप एक छुट्टी पर जा सकते हैं, लेकिन यदि आप पूरा समय चिंता में हैं तो आप आराम से नहीं कर पाएंगे। मैं यहाँ ऊपर आज सुबह काम कर रही हूँ, लेकिन मैं परमेश्वर में विश्राम कर रही हूँ, और इसलिए विश्राम शब्द पीटर ने आपको परिभाषा का एक हिस्सा बताया, लेकिन ग्रीक वाइन डिक्शनरी में भी ये लिखा है कि परमेश्वर हमें जो विश्राम पेश करता है वो काम से विश्राम नहीं है, लेकिन काम में विश्राम है। आप में से कितने हैं जो अपने किशोर बच्चों को आराम में बड़ा करना चाहते हैं? कितने हैं जो इस तरह की पागल दुनिया में आप चाहते हैं कि रहने के योग्य हो, लेकिन आराम से करें और चिंता न करें और न कि हर किसी चीज़ के बारे में चिंतित हों? क्या ख्याल है? यदि पॉल और लीजा, क्या आप इस चर्च के पास्टर होना चाहते हैं, जोएल के साथ आराम करें। और हाँ, यहाँ एक चर्च बहुत सी ऐसी चीज़ें बताता है जो आपको परेशान कर सकती है, क्योंकि आप जानते हैं ये सभी टूटे हुए लोगों से भरा होता है। आमीन। और इसलिए मुझे लगता है बहुत से लोग मसीह को पाते हैं और फिर उन्हें बताया जाता है कि उन्हें कुछ करना चाहिए। वे परमेश्वर से एक वचन या दर्शन पाते हैं और इसलिए तुरंत ही कुछ सप्ताह में उनका पुनर्जन्म होता है और वे परमेश्वर के लिए अपनी दौड़ दौड़ना शुरू करते हैं। लेकिन यदि आपने अभी तक बैठना नहीं सीखा है तो आप ये नहीं कर सकते। तो माइक, यहाँ आप सच में आएंगे, आप दौड़ेंगे। एक तस्वीर हजार शब्दों से बढ़कर होती है। ये एक उदाहरण है। ये हमारे staff pastor Mike Shepherd. Mike, आप क्या प्लीज नीचे लेटेंगे?
मैं ये स्वयं क्या करती थी, लेकिन अब मैंने आ, फैसला किया कि किसी दूसरे से ये करवाऊं। तो बच्चे नीचे लेटते हैं। हम सब जब राज्य में आते हैं, हम नीचे लेटे हुए आपने किया, आपने पूरा कार्य किया, आपने करने की कोशिश की, आप नहीं कर सकते, आपका जीवन गड़बड़ है, आपको मदद के लिए परमेश्वर की ज़रूरत है। बेबी ईसाइयों की तरह हम लेटे रहने से शुरू करते हैं, हमें किसी की ज़रूरत है। हमारे लिए सब कुछ करने के लिए बड़ी समस्या आती है जब बचाए जाने के तीस साल हो गए हैं और आप अभी भी लेटे हुए हैं। आमीन। अब पास्टर माइक, मैं देखना चाहती हूँ इस स्थिति में भागने की कोशिश करें। <laughs> आप जानते हैं उन चीज़ों को करने की कोशिश के लिए हमें कितना संघर्ष करना पड़ता है जिन्हें करने का अभी समय नहीं हुआ है, क्योंकि हमारे जीवन में चीज़ों का क्रम बिगड़ गया है। क्या आप बैठेंगे? कृपा करके आप बैठ सकते हैं। ठीक है, अब हम कुछ प्रगति करते हैं। ये जानना कि आप मसीह में कौन है दर्शाता है कि आप परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश कर गए हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए एक व्यक्ति जो मसीह में बैठा है, उन्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि दूसरे लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं। क्या ये एक राहत नहीं है? कैसा रहेगा ये समय हाँ कहना बंद करने का है, जबकि आपका हृदय चिल्ला कर वो कह रहा है हाँ वाओ, हाँ वाओ। ये महसूस करने की बजाय कि आपको हर किसी को खुश रखना है, कैसा रहेगा कि आप पवित्र आत्मा के नेतृत्व का पालन करें और उसे आपको खुश रखने दें। अब एक बच्चा जिसे वे लेटाते हैं, पहली चीज़ वो सीखता है कि वो कैसे बैठे, फिर वो रेंगते, फिर चलते हैं, फिर भागते हैं। अब ठीक है, आप उठकर जा सकते हैं। ठीक है, खड़े हो जाएं। देखिए, एक ईसाई को खड़े होने के लिए कहा जाता है और यही है जिसके बारे में हम आज बात कर रहे हैं, जब हम जीवन के हर तूफान में मजबूती से खड़े रहते हैं। लेकिन मेरा मुद्दा है कि आप खड़े रहें और यदि आप अंदर से नहीं जानते कि कैसे बैठे रहना है तो आप खड़े नहीं रह सकते। मैं निश्चित होना चाहती हूँ, आप समझ रहे हैं ना? ठीक है, आप थोड़ा सा टहलें। हम चलने के बारे में दूसरी सर्विस में बात करने वाले हैं। अब थोड़ा सा दौड़ो। ओके, ठीक है, आप अपनी जगह पर वापस जा सकते हैं। यीशु के पुनरुत्थान के बाद बाइबल हमेशा उसे बैठा हुआ दर्शाती है। वो जो सिंहासन पर बैठा है वो ऊपर स्वर्ग में उठा लिया गया और पिता के दाहिने हाथ पर बैठा है, और स्वर्गदूतों में से उसने किसी से कब कहा कि तू मेरे दाहिने बैठ जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पाँव के नीचे की पीढ़ी ना कर दूँ। देखो, यदि आप मसीह में बैठना सीख जाते हैं तो वो आपके शत्रुओं को, आपके शत्रुओं को आपके पाँवों के नीचे की पीढ़ी बना देता है। शैतान से लड़ने का सबसे अच्छा तरीका है कि परमेश्वर के विश्राम में रहें। क्या आपने मुझे सुना? शैतान से लड़ने का सबसे अच्छा तरीका है कि अपनी शांति में डटे रहो और परमेश्वर में विश्राम करो। लेकिन अच्छी खबर यह है कि इफिसियों अध्याय दो वचन छह में लिखा है कि हमें मसीह में स्वर्गीय स्थानों में बैठाया गया है। तो मैं कल रात का एक छोटा सा रिकैप कर रही हूँ, नहीं तो आप खो जाएँगे। तो वास्तव में मैं अभी दो स्थानों पर हूँ, मैं यहाँ इस मंच पर हूँ, मैं चारों ओर घूम रही हूँ, लेकिन अंदरूनी रूप से मैं मसीह के साथ स्वर्गीय स्थानों पर बैठी हूँ। मैं आपको बता नहीं सकती कि अब ये मेरे लिए कितना आसान है बजाय तब जब मैंने चालीस साल पहले शुरू किया था और मैं इस बारे में बहुत चिंतित थी कि हर कोई मेरे संदेश के बारे में क्या सोचने वाला है। मैं चिंतित थी, क्या मेरे पास परमेश्वर की तरफ से सही संदेशा था, क्या मेरे पास सही चीज़ थी, और ओ क्या दया करो यदि मेरे प्रचार के दौरान कोई बीच से दौड़ कर चला जाता तो मैं परेशान रहती थी। आइए भी, लेकिन देखिए अब मैं वो नहीं करती। कल रात मेरे उपदेश के बीच में से चार या पांच लोग छोड़कर चले गए थे। खैर, अब मुझे वैसा नहीं लगता जैसा पहले लगता था, जैसे मुझे कोई पसंद नहीं करता। मैंने सोचना छोड़ दिया है। आप सही सोच सकते हैं जब आप परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश करना जानते हैं। आप हमेशा नकारात्मक नहीं जानते, आप सकारात्मक हो सकते हैं, आप सर्वोत्तम कर सकते हैं। तो आज सुबह हम खड़े होने के बारे में बात करना चाहते हैं, क्योंकि ईसाई होने के नाते हम सबको बहुत खड़ा रहना होता है, मजबूती से खड़े रह सकते हैं और हम उस सफलता के लिए परमेश्वर का इंतजार कर सकते हैं जो हमें अपने जीवन में चाहिए, और वे आएंगे। परमेश्वर को देर ही नहीं होगी, लेकिन मैंने देखा है कि आमतौर पर वो जल्दी नहीं आता। क्या किसी और को परमेश्वर के बारे में ये ध्यान है? आपको कभी-कभी आश्चर्य नहीं होता यदि आप अंतिम क्षण में आ सकते थे तो आप तीन महीने पहले क्यों नहीं कर सकते थे कि मुझे इन सब में से नहीं गुजरना पड़ता। खैर, वो हमें उस सब में से गुजारना चाहते थे, तभी तो हम कुछ सीख सकते। अब मैं और ज्यादा इसमें गुजरने वाली नहीं हूँ। मुझे परमेश्वर का काफी अनुभव है कि मैं जानती हूँ वो आने वाला है। मैं नहीं जानती, लेकिन मैं जानती हूँ वो आने वाला है, तो मैं आगे बढ़कर इंतजार करते हुए अपने जीवन का आनंद लेने वाली हूँ। परमेश्वर के साथ अनुभव बहुत मूल्यवान है, क्योंकि पहले आप सिर्फ ये सुन रहे थे, कोई दूसरा आपको अपने अनुभव बता रहा था, लेकिन जब आपको स्वयं अनुभव होता है तब आपको वो मिलता है जो कोई आपसे छीन नहीं सकता। आमीन, आमीन। मुझे वहां पीछे की तरफ से एक महिला बहुत पसंद आई, मुझे वो प्रोत्साहित कर रही है।
हमें शैतान के खिलाफ खड़े होना है। आप जानते वो झूठा है और ये बहुत महत्वपूर्ण है कि आप मसीह में कौन हैं और आप क्या करने के लिए बुलाए गए हैं। आज सुबह मैं इस संदेश का अध्ययन कर रही थी, बिल्कुल यहाँ अपनी कुर्सी में बैठकर काफ़ी देर तक कॉफ़ी पीते हुए आज सुबह सवा पाँच पर अध्ययन कर रही थी। आप में से कितनों को पता होता है जब वे थक जाते हैं शैतान उनका फ़ायदा उठाता है। ठीक है, तो आप जानते कल रात उपदेश दिया, घर गई और जल्दी ही सोने गई। आज सुबह उठी, आज सुबह मैं जागी और मुझे लगा कि पाँच बजे थे और मैंने अपना काम करना शुरू कर दिया और मुझे एहसास हुआ कि ये चार बजे और मैंने सोचा हालेलुया, ये बिल्कुल एक बड़ा इनाम मिलने जैसा था। लेकिन मैं अध्ययन कर रही हूँ और आगे बढ़ते हुए मुझे हल्की सी फुसफुसाहट सुनाई दी। शैतान बस फुसफुसा रहा था। ये कहाँ से निकला है? मुझे लगता है आप खत्म करने वाली हैं। खैर देखो, क्योंकि परमेश्वर के साथ अनुभव प्राप्त किया, मैं जानती थी वो शैतान था। मैंने नहीं सोचा कि वो परमेश्वर था। मैंने इस पर विश्वास नहीं किया कि एक सेकंड के लिए भी नहीं। आमीन। और तभी आप परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश कर सकते हैं जब आप जानते हैं आप कौन हैं, आप जानते हैं परमेश्वर कैसे काम करता है। और यदि परमेश्वर मुझे वो बताने की कोशिश कर रहा था कि मैं ख़त्म हो गई थी, निश्चित रूप से वो इसकी कोशिश नहीं करता जब मैं अपने अध्ययन के बीच में हूँ। यहाँ आकर उपदेश देने के लिए हमें शैतान के झूठ पहचानने आनी चाहिए, क्योंकि बहुत से लोगों को धोखा होता है। वे उन चीज़ों का विश्वास कर रहे हैं जो बिल्कुल सच नहीं है, लेकिन यदि आप किसी चीज़ पर विश्वास करते हैं, भले ही ये सच नहीं है, वो आपके लिए सच बन जाती है। यही आपकी सच्चाई है। शैतान को कहना सीखे, तू झूठा है, चुप हो जा। आमीन। अब ये मूर्खता नहीं है, आप खत्म हो रहे हैं। तुम्हारे उपदेश बिल्कुल अच्छे नहीं है जैसे कि हुआ करते थे। खैर, मुझे लगता है कि ये समय बेहतर होता है। मैं ये विश्वास से कह रही हूँ, मैं इसे एक अहंकार या घमंड के सहारे नहीं कह रही हूँ, लेकिन आपको विश्वास करना चाहिए और आपको सकारात्मक रहना चाहिए और आपको परमेश्वर पर विश्वास और भरोसा करना चाहिए कि वो आपके जीवन में कर रहा है वो सही है। मुझे सवाल नहीं करना चाहिए क्या मैं परमेश्वर की मर्जी में हूँ। मैं जानती हूँ मैं उनकी मर्जी में हूँ। हम मजबूती से खड़े हैं और विश्वास की लड़ाई लड़ते हैं। एक तीमुथियुस अध्याय छह वचन बारह में लिखा है, विश्वास की अच्छी कुश्ती लड़। और आप जानते विश्वास क्या है? परमेश्वर पर पूरी तरह से झुकना विश्वास है। ये विश्वास है कि जो आप देख नहीं सकते, क्योंकि इसका परमेश्वर के वचन में वादा किया गया है। लेकिन कभी-कभी हमें लड़ना पड़ता है और कभी-कभी बड़ी लड़ाई जो हम लड़ते हैं वो शरीर की लड़ाई नहीं है, लेकिन आत्मा में लड़ना है। क्या किसी को समझ आया? उदाहरण के तौर पर आप उस व्यक्ति को नहीं बदल सकते जिससे आपका विवाह हुआ है। कभी ये लड़ाई लड़ने की कोशिश भी मत करना।
अब आप उनके लिए प्रार्थना कर सकते हैं, लेकिन केवल ये प्रार्थना मत करना कि परमेश्वर उन्हें बदलेगा। प्रार्थना करो कि परमेश्वर आपको बदले। और इतने विनम्र होकर कहें, मेरे पास शायद उस व्यक्ति से ज्यादा समस्याएँ हैं जिसके लिए मैं प्रार्थना कर रही हूँ। आइए भी आत्मा से लड़ो, अच्छी लड़ाई लड़ो, विश्वास की लड़ाई लड़ो। दो तीमुथियुस अध्याय चार वचन सात में लिखा है, मैं अच्छी कुश्ती लड़ सकता हूं, मैं अपनी दौड़ पूरी कर चुका, यही मैं करना चाहती हूँ, अपनी दौड़ पूरी करना। मेरे बच्चों को वास्तव में यह अच्छा नहीं लगता जब मैं ये कहती हूँ, लेकिन मैं वास्तव में आशा करती हूँ कि जब मैं उपदेश कर रही हूँ परमेश्वर मुझे ले ले। ये एक अच्छा तरीका होगा मेरा यहाँ से जाने का। <laughs> मेरा मतलब है मैं यहाँ जाने के लिए एक शानदार तरीका नहीं ढूंढ सकती, केवल वही काम करना जिसके लिए आपको बुलाया गया है और वो काम करना आप पसंद करते हैं। आप जानते हैं, मुझे लगता है वो अद्भुत होगा। मैं भी कोई वेदना नहीं चाहती। मैंने परमेश्वर से कहा मैं उन लोगों के जैसे होना चाहती हूँ। अपनी दौड़ पूरी करने के लिए हमें मजबूत होने की ज़रूरत है, लेकिन कुछ नहीं, इनमें से कुछ भी नहीं होता। आप शत्रु के खिलाफ खड़े नहीं हो सकते, आप विश्वास की चाल नहीं चल सकते। आप दोपहर तक आप इंतज़ार करें। बहुत सी बातें हैं जो बाइबल हमें बताती है, प्रेम में चलो, विश्वास में चलो, मेल मिलाप में चलो। आप जानते हैं, उसी तरह चलो जैसे मसीह चला था। हमारे पास चलने के लिए एक रास्ता है। सभी फैसले जो हम अपने जीवन में करते हैं, लेकिन हम वो नहीं कर सकते जब तक कि हम पहले बैठना न सीखें। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि जब आप चलना शुरू करते हैं आप नीचे गिरने वाले हैं, और यदि आप नहीं जानते कि मसीह में कैसे बैठा जाए तो हर बार जब आप नीचे गिरते हैं तो निंदित होते हैं। लेकिन यदि आप जानते हैं आप मसीह में कौन है तो आप उस पूरी गड़बड़ को फलांग कर उठ सकते हैं और फिर चलना शुरू कर सकते हैं। आप में से कितने समझ रहे हैं क्या मैं बात कर रही हूँ? पहले आपको चलने में गड़बड़ी करनी होगी। वो प्रभु दया कर, ऐसा करने में मैंने बहुत साल बर्बाद किए। अब जानते हैं, यूहन्ना अध्याय पांच में एक व्यक्ति है जिसे मैंने चुना है क्योंकि वो अड़तीस साल से एक ही जगह पर इस इंतजार में पड़ा है कि कोई आए और उसे उसके लिए कुछ करे। यूहन्ना अध्याय पांच <laughs> एक से आठ इसमें लिखा है, वहां यरूशलेम में एक कुंड था जो बे बेतहशदा कहलाता था, और मुझे लगता है ये बेतहशदा में था, और उसे पांच ओसारे थे, और साल में एक बार एक स्वर्गदूत उतरकर पानी को हिलाया करता, और जो कोई सबसे पहले पानी में उतर जाता उसे एक चमत्कार मिलता।
और इसलिए ये बहुत से बीमार, अंधे, लंगड़े और लूले लोग वहाँ पड़े रहते थे पानी के हिलने की आशा में कि देखे किसे आने वाले वर्ष में चमत्कार हासिल होता है। और यीशु वहाँ आया और वहाँ एक आदमी था और उसने उससे पूछा, तू यहाँ कब से पड़ा है? अड़तीस साल से। अड़तीस साल? मुझे आश्चर्य है यदि आप में से कुछ अड़तीस साल से ऐसे ही पड़े हैं जैसे माइक यहाँ लेटा हुआ था। <laughs> आइए भी, आज उठने का समय है। खैर, जब यीशु ने इसके बारे में उससे पूछना शुरू किया और वो कितने समय से वहां पड़ा था, विस्तारित बाइबल में लिखा है, वो उस एहसास का झटका देने की कोशिश कर रहा था और इसलिए शायद मैं भी थोड़ा वही करने की कोशिश कर रही हूँ, आपको एहसास का झटका देने की। आप कितनी बार उसी फालतू पहाड़ के आसपास भटक चुके हैं? क्या कोई उसे आगे बढ़ने के लिए तैयार है अपने जीवन में? उस अगली चीज पर जाए जो आपके लिए परमेश्वर के पास है। और इसलिए जब परमेश्वर ने उसे सवाल करना शुरू किया तो उसने ये कहा, उसने कहा, हे प्रभु, मेरे पास कोई नहीं है कि जब स्वर्गदूत आकर पानी हिलाते हैं तो मुझे कुंड में उतारे और दूसरे मुझसे पहले पहुंच जाते हैं। आइए भी <laughs> किसी को ये समझना चाहिए, ये आदमी इतनी आत्मदया से भरा था और वो इंतज़ार कर रहा था कि कोई और उसके लिए सब कुछ करे। मैंने कहा वो इंतज़ार कर रहा था कि कोई और उसके लिए सब कुछ करे। मैंने कहा वो किसी का इंतज़ार कर रहा था। आपको खुश आपको खुश करने के लिए किसी और का इंतज़ार करना छोड़े और सिर्फ खुश रहने का फैसला करें। दूसरे लोगों से ये उम्मीद करना बंद करें कि वे आपके लिए परमेश्वर से सुने। आप स्वयं परमेश्वर से सुनना सीखें। एक बच्चा जब चलना शुरू करता है तो वो किसी चीज़ को पकड़े रखना पसंद करता है और हम भी ऐसे ही हैं। और ये ठीक है कि शुरुआत में आप सहारा चाहते हैं और आप चाहते हैं लोग आपकी मदद करें, और इसलिए हर बार जब आप मुश्किल में पड़ते हैं, आप किसी को बुलाते हैं, आप जानते हैं आपको प्रोत्साहित होने की ज़रूरत है। लोगों को हमेशा आपकी सहायता करते रहना चाहिए, लेकिन समय आता है जब परमेश्वर आपके नीचे से उन सभी सहारों को निकालने वाला है और आप स्वयं शत्रु का सामना करने वाले हैं और सीखें कि मजबूती से कैसे खड़े होना है और दूसरे लोगों के लिए मजबूत बने। खैर, ये आदमी दूसरों पर निर्भर होते हुए अभी भी वहीं पड़ा था। दूसरे हमेशा मुझसे आगे निकल जाता है। खैर, आप जानते हैं मुझे क्या लगता है। मुझे लगता है अड़तीस सालों में भले ही मैं चल नहीं सकती, मैं रेंग सकती थी।
मैं हिल डुल तो सकती थी, आइए भी। यकीनन अड़तीस साल में वो हिल डुल कर कुंड के किनारे तक तो पहुँच सकता था और उसका ऐसा रवैया था, अगले साल जब वो स्वर्गदूत आता है तो मैं इस कुंड में पहला होने वाला हूँ या कोशिश करते हुए डूब जाने वाला हूँ। और आप जानते हैं यीशु ने उससे क्या कहा? उसने नहीं कहा, ओ बेचारे आदमी, ओ वाह, अड़तीस साल और किसी ने तुम्हें अंदर नहीं डाला, ओ और कई लोग तुझसे आगे निकल गए, आश्चर्य नहीं कि तुम जीवन में नीचे पड़े हुए हो। नहीं, आप जानते यीशु ने कहा, उठ, <laughs> उठ। बाइबल में यहाँ एक बड़ा विस्मय बोधक चिन्ह है। और फिर उसने कहा, और अपना बिस्तर साफ कर, और उसने साथ ले जाओ। मुझे ये अच्छा लगता है, न केवल परमेश्वर ये चाहता है कि हम उठे, वो चाहता है कि हम गंदगी भी साफ करें। इफिसियों छह वचन बारह और तेरह में लिखा है, क्योंकि हमारा ये मल्ल युद्ध लोहू और मांस से नहीं, परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से और उस दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है। तो हम एक युद्ध लड़ रहे हैं, हम एक युद्ध में हैं, लेकिन ये एक आत्मिक युद्ध है, ये एक स्वाभाविक युद्ध नहीं है। आप शैतान को कैसे मारने वाले हैं? आप अपनी मुट्ठी बांधकर उससे नहीं मार सकते, आप उसका गला नहीं घोट सकते, आप उसे मारकर गिरा नहीं सकते। हमें उससे लड़ना होगा आत्मिक रूप से। वचन तेरह में लिखा है, इसलिए परमेश्वर के सारे हथियार बाँध लो कि तुम बुरे दिन में सामना कर सको। आप परमेश्वर के हथियार पहनने के लिए आप मुसीबत आने पर इंतजार नहीं करते, आप इसे पूरा समय पहने रहते हैं। और हथियार जो परमेश्वर हमें देता है वो आध्यात्मिक हथियार है। ये एक कवच की तरह नहीं है जैसा कि एक योद्धा पहनता है। ये सत्य है, बाइबल में लिखा है, सत्य से अपनी कमर कस लो। जब आप स्थिर हैं तो सत्य की बेल्ट कस लो। इसका मतलब है कि परमेश्वर के वचन पर दृढ़ रहो जैसा पहले कभी नहीं हुआ। जब ऐसा लगे कि इसमें कुछ भी आपके लिए काम नहीं कर रहा है, तो जैसे पहले कभी नहीं हुआ वैसे इस पर दृढ़ रहें, इसे शत्रु को आपसे चुराने न दे। मुझे रोमियो अध्याय आठ में अच्छा लगता है जहां वो कहता है, कभी-कभी हम वध होने वाली भेड़ों की तरह लगते हैं, परंतु इन सब बातों से हम जयवंत से भी बढ़कर हैं। आपको ये याद रखना चाहिए। जब आप एक भेड़ की तरह दिखते हैं जिसे वध करने के लिए ले जाया जाता है, ओ भी आप में से कुछ बिल्कुल उसी जगह पर हैं। आप किसी को जिसे आप जानते हैं बताते हैं जो कि विश्वास नहीं है कि आपको विजय मिली है, और उनको लगता है कि आपका दिमाग खराब है क्योंकि उनके लिए आप ऐसे दिखते हैं। <laughs> आमीन। खैर, इसमें से कुछ भी काम नहीं कर रहा है, आप अपना समय बर्बाद कर रहे हैं। लेकिन जब आप सत्य से अपनी कमर कस लेते हैं और आप कहते हैं मेरी सफलता आएगी, परमेश्वर ईमानदार हैं।
ये धार्मिकता है, ये जानना आप मसीह में कौन है, धार्मिकता का कवच जो आपके दिल का आवरण है, शांति के जूते, उद्धार का टोप। यदि आप ईसाई हैं तो ईसाई की तरह विचार करना सीखे। विश्वास की ढाल को अपने साथ अपने साथ घसीटना अच्छा नहीं है। जब जलते हुए तीर आते हैं तो इस ढाल को ऊपर उठा लो। आज सुबह मैंने यही किया जब शैतान ने कहा तुम खत्म हो गई हो, तुम्हारे उपदेश उतने अच्छे नहीं हैं जैसे पहले होते थे। आत्मा में विश्वास की ढाल उठाई, झूठे और अपने अध्ययन में लगी रही। आमीन। और देखो, मैं आपको वो बताने वाली हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप जाने कि इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने लंबे समय से परमेश्वर के साथ हैं। शत्रु अभी भी आपसे झूठ बोलने की कोशिश करेगा। शायद ऐसा कम ही होता है, लेकिन मैं इसके बारे में सोचती हूँ और मुझे लगता है कि यह आश्चर्यजनक है कि इतने वर्षों और इतने हजारों हजारों उपदेशों के बाद भी न जाने क्यों अपने अध्ययन के बीच में मुझे ऐसा कुछ सुनाई देता है, क्योंकि शैतान झूठा है। अब इसे सुने और वे हमेशा चाहता है कि आप स्वयं पर संदेह करें। आइए भी हमारे पास यहाँ कुछ खुश लोग हैं। ओ मेरे खुदा, परमेश्वर के साथ चलना एक ऐसी यात्रा है। आत्मा की तलवार। आप आत्मा की तलवार चलाते हैं जो कि परमेश्वर का वचन है। इसका मतलब है जब आप एक आवेगपूर्ण युद्ध में परमेश्वर का वचन बोलें और हर चीज को प्रार्थना से ढक दें। ओ प्रार्थना की सादगी और शक्ति, मुझे प्रार्थना करना अच्छा लगता है। विश्राम में रहना कितना अद्भुत है और उन चीज़ों के लिए प्रार्थना करना और बस आगे बढ़कर अपने जीवन का आनंद लेना जबकि परमेश्वर आपकी समस्या पर काम कर रहा है। प्रार्थना करना कुछ ऐसा नहीं है जिसके लिए आप मजबूर हैं। यह हमारे जीवन का एक बड़ा सौभाग्य है। हमें खड़े रहना है जब हम प्रतीक्षा कर रहे हैं। मरकुस अध्याय ग्यारह वचन तेईस में लिखा है, यीशु ने उसको उत्तर दिया कि परमेश्वर पर विश्वास रखो। मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो कोई इस पहाड़ से कहे कि तू उखड़ जा और समुद्र में जा पड़ और अपने मन में संदेह न करे वरन प्रतीत करे कि जो कहता हूं वो हो जाएगा, तो उसके लिए वही होगा। इसीलिए मैं तुमसे कहता हूं कि जो कुछ तुम प्रार्थना करके मांगो तो प्रतीति कर लो कि तुम्हें मिल गया और तुम्हारे लिए हो जाएगा। या एक और अनुवाद कहता है और तुम्हें मिल जाएगा। इसलिए तुम मांगो, तुम विश्वास करो कि तुम्हें वो मिल गया है जिसे आप अभी नहीं देख सकते। ये आपके दिल में और फिर ये आपको मिल जाएगा। लेकिन यहाँ एक छोटी सी चीज उसने छोड़ दी और मैं नहीं जानती कि आपने इसका पता लगाया या नहीं, वो आपको वो नहीं बताता कि वो कब मिलेगी।
मेरी तरफ देखो, परमेश्वर आपको निराश नहीं करेगा। यदि आप अपना विश्वास नहीं छोड़ते हैं तो परमेश्वर आपको निराश नहीं करेगा। आज किसी को ये सुनने की जरूरत है। हो सकता है वो ना करे जो आप चाहते हैं कि वो करे, लेकिन यदि वो नहीं करता है तो वो कुछ बेहतर करेगा कि आप इतने होशियार नहीं कि ये जाने। परमेश्वर वफादार है। ये केवल एक गीत नहीं है जिसे हम गाते हैं। वफादारी ही तेरी महानता है। वो वफादार है।
इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।